ईवीएम को लेकर अब राजनेताओं में भी बहस छिड़ गई है। केवल भाजपा को ही ईवीएम का पक्षधर माना जा रहा है। जहां कांग्रेस ईवीएम पर शिकायतों का अंबार लगा दी है तो जनता कांग्रेस भी बैलेट पेपर को ही सही मान रही है। लेकिन भाजपा निर्वाचन आयोग पर विश्वास जताते हुए वर्तमान समय में ईवीएम के माध्यम से ही चुनाव संपन्न कराने में विश्वास रखी है। ईवीएम पर राजनीतिक दलों का मत विरोध जारी है। लगभग सभी राजनीतिक दल ईवीएम से मतदान के खिलाफ है। उनकी माने तो ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम होने के कारण हैक हो सकता है और उसमें छेड़छाड़ की गुंजाइश भी है। गौरतलब है कि सुप्रीम कोर्ट में दायर जनहित याचिका में कोर्ट ने ईवीएम को सही ठहराते हुए वर्तमान में सभी चुनाव ईवीएम से कराने का निर्देश भी दिया है। लेकिन राजनीतिक दल बैलेट पेपर का राग अलाप रहे हैं। कांग्रेस ने तो साफ ईवीएम को सरकारी तंत्र घोषित कर दिया है और उसमें छेड़छाड़ की पूरी संभावना जताई है। छत्तीसगढ़ में हुए विधानसभा चुनाव में मतदान के समय ईवीएम की खराबी और कई अन्य मसलों पर कांग्रेस चुनाव आयोग को शिकायत कर चुका है। कांग्रेस का साफ मानना है कि चुनाव बैलेट पेपर से ही होना चाहिए, जिसमें आम मतदाताओं को भी पूरा विश्वास है। कांग्रेस के संचार विभाग के अध्यक्ष शैलेश नितिन त्रिवेदी ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि ईवीएम की वकालत करना भाजपा का अब तो अधिकार हो गया है। जब भी ईवीएम के छेड़छाड़ की बात की जाती है तो भाजपा जलबिन मछली की तरह तड़पती रहती है।
कर रही है। भारतीय जनता पार्टी ईवीएम मशीनों की वकील बन गई है। बड़ा दर्द होता है भारतीय जनता पार्टी को। अगर कोई नियम और कानून के पालन की बात की जाए तो भाजपा तड़फने लगती है, बौखलाने लगती है। भारतीय जनता पार्टी को इन गड़बड़ियों से, इन उलझनों से, इन त्रुटियों से इतना प्यार क्यों है, इतनी मोहब्बत क्यों है भाजपा को इन गलत कार्यों से? जल बिन मछली की तरह भाजपा तड़फने लगती है। भाजपा को अपनी बौखलाहट और इस तड़फ का कारण बताना चाहिए।
जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ ने स्पष्ट किया है कि ईवीएम पर संदेह जताया जा रहा है। ऐसे में जनता की बात मानकर ईवीएम को हटाकर बैलेट से ही चुनाव कराना ज्यादा सही है। जनता कांग्रेस के प्रवक्ता सुब्रत डे ने कहा कि अब चुनाव आयोग काफी सख्त हो गया है। ऐसे में अब बैलेट पेपर से चुनाव कराना आयोग को मुश्किल नहीं है। उन्होंने भाजपा को ईवीएम का प्रवक्ता करार देते हुए कहा कि दूसरे दलों की तरह भाजपा को विचार बदलना चाहिए।
देखिए, जहाँ तक पहले की बात है तो पहले की चीज़ों में व्यवस्था कम था, चुनाव आयोग बहुत अधिक केंद्रित नहीं हो पाता हो पाता था। अब चुनाव आयोग बहुत ज़्यादा केंद्रित है, चुनाव आयोग के नियम बहुत सख्त हो गए और उस नियम कानून को पूरा देश मानने भी लगा है। तो ऐसी स्थिति में मुझे लगता है कि अब पुनः बैलेट पेपर पे भी अगर हम लौटेंगे तो वो जो बहुत पहले हुआ करती थी वो स्थिति नहीं होगी। और भाजपा तो एक प्रकार से देखा जाए तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की प्रवक्ता के रूप में बयान देती है। हमें लगता है जब देश की अन्य राजनीतिक दल जिस दिशा में सोच रही है उसे भी सोचने में कोई आपत्ति नहीं होना चाहिए।
इधर भाजपा प्रवक्ता संजय श्रीवास्तव ने कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि पहले कांग्रेस के शासन में बैलेट पेपर की पेटियां ही गायब हो जाती थी। आज भी कांग्रेस ऐसा ही चाहती है। उन्होंने चुनाव आयोग पर विश्वास रखने की बात कही और चुनाव में हार जीत दोनों ही होती है।
ऐसे में हार को सहने की क्षमता नेताओं में होनी चाहिए, जिससे जनादेश का अपमान नहीं होता।
कांग्रेस जिस तरीके से आरोप प्रत्यारोप लगा रही है, चाहे लोकतंत्र पर उनका भरोसा नहीं है, चुनाव आयोग पर उनका भरोसा नहीं है, ईवीएम पर भरोसा नहीं है, वीवीपैट पर भरोसा नहीं है। कांग्रेस जरूर चाहती कि बैलेट पेपर हो, ताकि जिस तरीके से कांग्रेस के राज में पेटियां के पेटियां इधर उधर गायब हो जाती थी, बैलेट पेपर्स जंगल में पड़े मिलते थे, तो उनको लगता है कि वही व्यवस्था आ जाए और एक गुंडा राज के माध्यम से कांग्रेस फिर से चुनाव के माध्यम से सरकारों में आए। ये कांग्रेस की प्रवृत्ति रही है। लेकिन आ, किस माध्यम से चुनाव हो, बैलेट पेपर से हो या फिर ईवीएम से हो, ये विशेष रूप से चुनाव आयोग का मामला है। चुनाव आयोग जिस पर भी मोहर लगाती है उसके आधार पर। लेकिन एक जरूर है कि चुनावों में जीत हार होती है, लोकतंत्र में ये व्यवस्थाएं जीत हार होती हैं और कांग्रेस ने भी पचासों साल राज किया है, इसलिए हार को भी बर्दाश्त करने की आदत कांग्रेस में होना चाहिए और जनादेश का सम्मान करना चाहिए, जनादेश का अपमान नहीं होना चाहिए।
बहरहाल ईवीएम को लेकर लगातार भाजपा को छोड़कर अन्य राजनीतिक दल विरोध जता रहे हैं। ऐसे में आने वाले समय पर इस पर निर्णय होने की पूरी संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। DeshTV के लिए कैमरामैन रिजने ताम के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.